नमस्कार दोफ्सों इंडिया स्ट्राइक्स चैनल पूर आपका स्वागत है तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनिये उसकी तीसरी टाउंगे कुछी महीने हुए हैं लेकिन एक समय पर लोग उनको सपोर्ट कर रहे थे उसमें से कई सारी लोग ऐसे हैं जो नरेंद्र मोदी न दाल जा दे रहे हैं और कुछ जगहों पर ये भी बाते चल रही हैं कि लेंद्र मोदी जी को चूरिया पहन लेनी चाहिए या फिर उनको साडी पहन के आना चाहिए एंड तिंग्स लैग डाइट अब लोग ये समझते नहीं हैं कि लेकिन वो पूरे भारत के सभी भारतियों के प्रदर्मत तो सबसे पहले इस बात का कंड़न करेंगे कि ये जो बात वो बिलकुल ही गलत है कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार में आलकी जो तीसरी टाम है जिसके लिए पात साल है उनके बात जिसमें से अभी कुछी महीने एक दम ही गलत है और उस बात को प्रूख करने के लिए आज ये एक पर्टिक्लर इंफोमेशन हम आपके साथ साजा करने वाले हैं ये जो पर्टिक्लर इंफोमेशन है नौर्टीस को लेकिन ये कुकी से रिलिटेट नहीं है लेकिन अन्य कुछ और भी गतिवितिया महाँ प बन जाता है तो उसी के ऊपर हम लोग इस वीडियो में टर्चा करेंगे शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें चैनल तो सब्स्ट्राइब करें बेल आइकन दबाना ना हुले ताकि आपको और एक प्रकार की इंफोमेशन मिलती रहे तो आई ये शुरू करते हैं त तो हाल में जब भी हम नौर्थीस्ट की बात तो जादतर भारतिलों के दिमाग में एक ही पर्टिक्लर स्टेट आता है वो है मनिपो और उसमें पर्टिक्लर मेतेज वर्सेज कुकी का जो एक मामला एथनिक क्राइसिस के तौर पर खड़ा किया गया है जो कि ओरिजिनली कु कई सारे राजे हैं और उन सभी राजों में इस प्रकार के कई सारे और्गिनाजेशन्स हैं जो पैदा हुए थे 1980 के दशक में और उनका जो में एजंड आथा वो था भारत से अलग होनेगी अब उसी पर्टिक्लर दशक में क्यों हुआ था तो उसके पीछे भी कई सारे इस हैं खास करके सेंटरल गवर्मेंट को लेकर खास करके दो एड्मिनिस्ट्रेशन राउस समय पर उसको लेकर और जिस तरह से इन राजों को इग्नोर किया गया था था त्रूआउट सर्टन पार्टी स्टेन्यॉर एज प्राइम मिनिस्टर उसके चलते वहां पर ये जो सेप पहले उन्होंने एक पर्टिक्लर डिसिजन लिया है तो लुक इस एड़ एड़ इस नरेंदर मोजी जी कुझ कई सारे भारत के अलगलग राज़ों में गूमें हैं और उनको पता है कि ग्राउंड पर क्या परिस्टिया खड़ी हो रही हैं तो उसके चलते उन्होंने उन सि कारियों में अपना बहुत सारा परिश्रक लगा गिया है अगर बात करें नौर्थीस्ट की और जो अलग-अलग राज़ यह हैं उसकी तो वहाँ पर जैसे कि हमने बता रहा है कुकीज का एक ही मुद्दा नहीं है अलग-अलग राज़ों में अलग-अलग ऐसी जो भारत से अलग होने की बात करती है जो लोगों को आपर पढ़काती है तो भारत के जो सेंट्रल एड्मिनिस्टेशन है उसको अपना एड्मिनिस्टेशन नहीं मानती है उनके दूर्स रगिलिप्रमान ने से इंगा कर एसी अगर पुट और ओर इसे का नाम लिया जाये अलग-अलग स्टेट में हैं चाये वो अरुनाचल में ले लिजे चाये वो उत्रपुरा में ले लिजे या किसी भी स्टेट में ले लिजे सभी स्टेट में ऐसे ठोटे बड़े बहुत सारे सेप्रेटिस ओर्गिनिस्टेशन है वो भारत से अलग होने की मांग करते हैं जो Central Government और Central Government जवारा जो Rules and Regulations जो Near और जो सम्विदा Implement पिया जाता है उसको चाहे वो किसी की भी Government हो उसको वो लो मानने ऐसे इंकार करते हैं जैसे कि हमने बताया पिछले 35 सालों से ये संगटन बने हुए हैं तो उनकी जो गत्विदिया हैं वो पिछले 35 सालों से लगा था चलती आ रही हैं लेकिन इनिशल टाइम फ्रेम में जो सरकारे थी उन्होंने इन ओर्गनेजिशन को तोन डाउन करने में और उनको वापस मेल स्रीम में लाने में कोई भी साधा एफर्ट लगाया हुआ ऐसा नहीं दिखाई पर रात लेकिन हाल में जब से पिछले दस्तान से नरेंदर मोधी जी की सक्कार आई है उसमें खास करके घमिशार जी ने अजीद दोवाल जी ने और अन्य कुछ प्रामिनन्ट जो नेता हैं जो लीडर्स हैं जो कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं उन्होंने कई सारे एफर्ट लगाया है वहाँ पर ये जो और गिनेजिस्न्स हैं उसमें जो मिस्गाइड़ड एक्चुली जोग यूथ हैं तो मेंस्ट्रीम से जुनना नहीं चाहते हैं और वे लोग उसके चलते उन लोग के साथ मुद्धेर होती रहती है लेकिन वहाँ पर भी समय दर समय दो लोग की नकसलाइट हो गये थे और उन लोग को अगर मेंस्ट्रीम में आना है तो गवर्मेंट अपने पूरे प्रयास कर और दीरे-दीरे करके नचसलिजम को फटर करने की दो कर रही है कुछ उसी तरह से रीसन बुद्वार को हमेज चार्डी त्रिपूरा में जहां पर उन्होंने त्रिपूरा की दो ओर्गिनेशन एनलेफ्टी यानि की नेशनल लिपरेशन फ्रेंट और त्रिपूरा और यह BBC की रिपोर्ट है उसको हम यहां पर कोट कर रहे हैं कि BBC की साल 2000 की रिपोर्ट की अनुजार यह जो एनलेफ्टी बना था वो वहाँ पर एक Baptist Church के बैकिंग्स बनाया गए जी हां Christian Missionaries की जो movement है North Eastern वो पहले से ही काफी सारे दर्शनों से वहाँ पर चालू है constantly और उसी के अंदर गथ यह NLFT National Liberation Front और त्रिपूरा बनाया गया था जिसकी Armed Wing के तौर पर ATTF बनाई गया था ATTF याने फिर से All Tripura Tiger Force जिसको NLFT की Armed Wing के तौर पर बनाया गया था लेकिन बाद में वो लोग split हो गए और ATTF का जो headquarter है वो हाल में बांगलादेश मे जी हां वहां पर मनेपूर में अलग-अलग शेत्वों में अलग-अलग प्रगार के organizations, militant groups और separatist groups खड़े हैं और वे लोग constantly rebel कर रहे हैं भारत के खिलाब भारत की सरकार के खिलाब और भारत से अलग होने की माम कर रहे हैं तो उनको mainstream में वापस लाने के पिछले 10 सालों से कई सारे ने था, including Amitra जी, constantly कारे रहे हैं और उसी शेनी में टोटल 12 अलग-अलग 10 agreements हुए हैं जिसके अंतरवर अभी तब 10,000 ऐसे separatist या फिर militants भारत की में से पूड़ा रहे हैं अगर 10,000 लोगों की बात की जाए हैं तो पूरे Mauritius की वो force है उसकी जो संख्या है वो है 10 1000 personnel तो एक पूरे देश की जो security force है उतने लोगों को तो सिर्फ यहाँ पर main street में पिछले 10 सालों में भारत की सरकार ने और भारत के home ministry ने साथ में एने से अजीर दोवल जी ने और अन्यक कई सारी ministry ने मिलकर और ministers ने मिलकर यहाँ पर state government का भी जो role है उसको भी ignore नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनका भी role बहुत ही prominent है बहुत ही important है ऐसी peace agreements में जहां पर वे लोग वहाँ पर locals हैं और वे लोग वहां के जो militants हैं जो separatists हैं उन लोग के साथ बहुत ही easily communicate करके बातों को पहुचा सकते हैं उन तक और भारत की सरकार क्या सूपके है उसको वहां तक पहुचा स तो इस प्रकार से Home Ministry of India ने पिछले 10 सालों ने 12 अलग-अलग peace agreements किये हैं जिसके अंतरगत 10,000 ऐसे youth, ऐसे you, ऐसे families वापस भारत की mainstream में जुड़े हैं जो भारत की economy में contribute करेंगे जो की एक समय बंदूक लेकर खड़े थे, असले बारूद लेकर खड़े थे, गुला और भारत के जो लोग हैं, जो अपने ही लोग हैं, उनके उपर हमला कर रहे थे, उनके उपर अटेक्स कर रहे थे, तो ऐसे लोगों को भारत के mainstream में जोड़ा जा रहा है पिछले 10 सालों से और उसी श्रेणी में एक और गुद्वार को 12th agreement हुआ है, peace agreement between NLFT, ATTF and Home Ministry and Government of India, जि इसके चलते, 328 और separatist और militant ideology वाले लोगों उनकी ideology चेंज करते हुए, दीरे दीरे करते हैं, वापस भारत में टोड़ा जा रहे हैं, तो इस प्रकार के भी रास्ते हैं, और इस प्रकार के भी रास्ते अपनाये जा रहे हैं, जहां पर ऐसे लोग जिनको बटकाया गया है, कुछ specific mindset वाले ideology वाले लोगों के द्वार, उनके चंगुल से उनको छुड़ा कर, वापस उनको mainstream में लाने का काम भी चल रहा है, यह जंग हमारे ही लोगों के सामने है, और इस जंग हमको resolve भी करना होगा, इसको गुला बारुच से resolve नहीं कर बटने हैं, जहां तक हो सके, diplomatically communication के तुछ उन लोगों को वापस समझा कर, mainstream का हिस्सा बनाया जाए, तो वे लोग सिर्फ भारत के लिए ही नहीं, बलकि उनके परिवार के लिए एक बहुत ही महत्पूर्ण योगदाव, दे सकते हैं in a positive sense, तो उसी के चलते हैं, उसी प्रकार के प्रयास चल रहे हैं, भारत के अंदर में और उसके साथ, एना ये constant लगी हुई है, पूरे भारत में, अलग-अलग जगह उपर, समय दर समय रेट करते हैं, जहां पर drugs की बात आती, वहां पर drug cartels को पकड़ा जाता है, जहां पर इस प्रकार के separatists की बात आती है, वहां पर उनमें जो leaders हैं, जो लोग व बढ़काते हैं, उनको जो गलत राश्य पर ले जाते हैं, उनको पकड़कर जेल में डालते हैं, और बाद में इस प्रकार के communications किये जाते हैं, ताकि जो सामान्य इंसान हैं, जो common man, जो ये चाहता है कि वो भी mainstream में जुड़े, और वो भी एक आम जिंदगी की है, वो भी एक normal जिंदे की है, उसको वापस mainstream में लाया जागा, तो उसी के चलते हैं, इस भी द्वार को, अमिच शा की presence में, ये peace agreement साइन किया गया, NLFT और ATTF के 328 और separatist militants के द्वारा, और बे लो अब mainstream पा हिस्सा बनेंगे, साथ ही में, अमिच शा ने, त्रिपुरा के लिए 2500 करूर का fund देने की बात भी कही है, वो इसी के चलते, North East में, militancy को कम करने के लिए, separatism को कम करने के लिए, और बाहर की जो ताकते हैं, जो भारत के लोगों का गलत इस्तमाल करती हैं, उनको गलत रास्ते पर ले जाती है, और उनके हाटों में बंदूख थमा देती हैं, ताके वो अंडर दे रैप चल रहे हैं, जिसके बारे में हम लोगों को जादा कबर नहीं होती है, कई सारे फिर भी न्यूज आते हैं, तो जो लोग ये न्यूज अनालिसिस करते हैं, जो लोग इन बातों को समझते हैं, जो लोग इन बातों को पढ़ते हैं, स्टड़ी करते हैं, उन जो चाहा उस प्रकार से नहीं हुआ, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि सरकार अपना काम नहीं कर देए, वो सकता है, यह भारत में उससे भी बड़े और कई सारे मुद्दे अल्रेडी है, जिसको रिजॉल करना और भी जादा इंपोर्डन्ट है, नहीं तो भारत को तूटने मे जिस अकन भारत की आप लोग बात करते हैं, उसी भारत को तूटने में देव नहीं लगेगी, उसका प्लैनिंग क्योंकि अल्रेडी किया जा रहा है, बाहरी कई सारी ताकतों के बारा, हम लोग से बीप टेक की बात नहीं कर रहा है, उसमें पाकिस्तान भी आ जाता है, उसम भारत की उन्नती से खुश नहीं है, हमारी आप की उन्नती से खुश नहीं, तो ऐसे बहुत सारे बड़े-बड़े मसलें, जो मेंस्ट्रीम मेडियार में नहीं आते हैं, तो मेंस्ट्रीम मेडियार जिसको कवर नहीं करते हैं, जिसको रबिश लोग कवर नहीं करते हैं, तो उसी के चल दे हम लोग सभी से निविदन कर दे हैं कि प्रधान मन करें तो कि ये चैर टैटि उसको सम्मान दे उसका अपमान ना करें और जो भी भारत की सरकारहाल में कर रही हैं उसको भी कंसिलरेशन में ले बिफोर क्रिटिसाइजिंग दन ऑन वन और अधर हम हो मिनिस्टर हमिट्षाद का भी जन जो मर्भ पेसाँ विख यह जो स्राइनक गष्प और साधुमान का रहा हैं नूर्थेस्टके सब्षाद्वेडा रीडर भीर की यह जोन जोन जोड़ने के लिए नौर्थ पर सब्सक्राकाइट न कोने ने जोसका स्वेश्ट सादुवाद करते हैं क्योंकि बात भारत की है क्योंकि बात आप क्या सोचते हैं यह हमें कॉमेंट में ज़रूर बताए विडियो को लाइक करें चैनल को अबस्ट्राइब करें और देश और दुनियात की अलग-अलग खबरों को जाने के हमारे साथ वाट्सेप के माद्यम से और एक्स के माद्यम से दुड़ें लिंक नीचे डिस्ट्रें में भी आ गया है मिलेंगे अगली कबर में तब तक के लिए जय हिंद हर हर्मादे